हेलो पेरेंट्स, मैं पिंकी स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Parents Help में। My dear parents, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। My dear parents, आज मैं आपको अपनी वीडियो में बताने वाली हूँ बच्चों की हार्ड पॉटी के बारे में। बच्चे पॉटी नहीं करते हैं, बच्चों को constipation हो जाती है, बच्चे पॉटी करते समय बहुत ज़्यादा रोते हैं। वैसे मैं इस टॉपिक पर ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ, उसमें मैंने एक अच्छी सी होम रेमेडी भी बताई और वो काफ़ी यूज़फुल है रही है पेरेंट्स के लिए और काफ़ी लोगों ने उसको बहुत पसंद भी किया है। ठीक है, आप चाहें तो आई बटन पर क्लिक कर कर उस वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, तो हम आज अपने इस वीडियो में बात करेंगे दूसरे मेथड के बारे में। अगर आपको वो मेथड सूट नहीं करता या फिर उससे बच्चे को फिर भी पॉटी नहीं आ रही है, हालांकि उस वीडियो में मैंने अमलतास के जो कारा है उसके बारे में बताया कि अमलतास पेट अगर ख़राब है, constipation हो गई है, बहुत दिनों से पॉटी नहीं करी, तो अमलतास के कारे से पॉटी आ जाती है। लेकिन अगर वो अवेलेबल नहीं है, आप नहीं बना पा रहे हो, आपकी समझ में नहीं आ रही, तो ये मैं आपको दूसरा मेथड बताने वाली हूँ। लेकिन ये कम्प्लीटली आपको अपने डॉक्टर के गाइडलाइन में करना है, क्योंकि कुछ पेरेंट्स को इसके बारे में नहीं पता है। तो मैं बात कर रही हूँ ग्लिसरीन के suppository कैप्सूल्स। ठीक है, ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं उन छोटे छोटे बच्चों के लिए जो कि 0 से 3 मंथ के हैं, जो 0 से 6 मंथ के हैं, और हम उनके ऊपर किसी भी प्रकार का एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकते हैं। हम डरते हैं कि कहीं बच्चे को कुछ रिएक्शन ना हो जाए, बच्चा वॉमिट ना कर दे, बच्चा परेशान या इरिटेट ना हो जाए। तो ऐसी कंडीशन में बच्चों के लिए ग्लिसरीन के suppository कैप्सूल्स बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहते हैं। ठीक है, तो ये ग्लिसरीन के होते हैं। ये कैसे यूज़ किए जाते हैं, जैसे आपका बच्चा कई दिन से पॉटी नहीं कर रहा है, 7-8 दिन हो गए, 9-10 दिन हो गए बच्चे ने पॉटी नहीं की, या फिर 5-6 दिन बाद भी वो पॉटी कर रहा है, तो इतनी हार्ड पॉटी आ रहा है कि बच्चा बहुत ज़्यादा जोर लगा रहा है और जोर लगाने के बाद थोड़ी थोड़ी सी पॉटी आ रही है, वो भी उसमें बच्चे की स्किन छिल गई है, बच्चे की पॉटी में खून आ गया है, बच्चे का पॉटी एरिया लाल पड़ गया है, या वहाँ पर ब्लड सा आपको कुछ दिखाई दे रहा है, बच्चे को constipation हो रही है। ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में जो बच्चा बहुत ज़्यादा हार्ड पॉटी करता है या कई कई दिनों तक नहीं करता है, constipation की दिक्कत रहती है, तो उनके लिए ये कैप्सूल्स बहुत ज़्यादा यूज़फुल हैं, ठीक है। तो ये होते क्या है कि इतने बड़े आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये इतना बड़े साइज़ के होते हैं, ग्लिसरीन के बने हुए। वो कैप्सूल आधा सा कट करके, आपका छोटा बच्चा है 0 से 3 महीने का है तो थोड़ा कैप्सूल लेंगे, उसमें से आधा सा कट करके और बच्चे के गुदे द्वार में उसे फिक्स कर देते हैं और बच्चे को करवट दिला के थोड़ी देर के लिए लिटा देते हैं। तो वो बहुत ही जल्दी विद इन 2 and 3 minutes या 5 मिनट्स में वो प्रोसेस शुरू हो जाती है और बच्चे को आराम से पॉटी आ जाती है, ठीक है। बड़ा बच्चा है तो थोड़ा सा बड़ा पीस लेते हैं, और ज़्यादा बड़ा बच्चा है तो आप पूरा कैप्सूल बच्चे के पॉटी एरिया में फिट कर सकते हैं पीछे से और बच्चे को करवट दे के थोड़ी देर लिटा दीजिए और कुछ देर बाद बच्चा बड़े आराम से लूज़ पॉटी कर लेगा, उसे कोई दिक्कत नहीं होगी, ना उसे जोर लगाना पड़ेगा, ना वो रोएगा, ना पॉटी में खून आएगा और बल्कि उसका पेट आराम से साफ़ हो जाएगा, ठीक है। तो जिन बच्चों को ये दिक्कत होती है तो वो उनके पेरेंट्स इस मेथड को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर यही कहूँगी कि एक बार आप अपने डॉक्टर से गाइडलाइन इसके बारे में ज़रूर लें, डॉक्टर के पास जाएं, इसके बारे में बात करें, डॉक्टर से पूछ लें कि कितना कितना लगाना है, छोटे बच्चों को कितना लगाना है, बड़े बच्चों को कितना लगाना है। क्योंकि देखिए मैं बता रही हूँ यहाँ पे आपको, लेकिन आपको अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछना है जब आप पहली बार अपने बच्चे को ये यूज़ करें, ठीक है। आपको सबकी बातें सुननी चाहिए, लेकिन सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी किसकी है, डॉक्टर की। नो डाउट मैं एक इन्फ्लुएंसर की तरह यहाँ पे मैं आपको इस चीज़ के बारे में नॉलेज दे रही हूँ, क्योंकि बहुत पेरेंट्स परेशान होते हैं, न जाने कितने मैसेज मेरे पास आते हैं, तो ये उन पेरेंट्स के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। यहाँ पर सिर्फ आपको एक बार अपने डॉक्टर से पूछना पड़ेगा किस तरह से उसको पीछे लगाना है, कितना कितना लगाना है, कितनी कितनी एज पर कितना कितना लेना है, तो वो डॉक्टर से आपको क्लियर हो जाएगा। तो आप 100% श्योर होकर अपने बच्चे को उसको लगा सकते हैं। और कोई भी डाउट अगर मैंने यहाँ आपको समझाया है तो मेरी बातों में अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो वो भी आपको क्लियर हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर यही कहूँगी कि अपनी मर्ज़ी से या मेरे कहने पर ही बिल्कुल आप किसी भी चीज़ के लिए स्टेप फॉरवर्ड ना करें, एक बार खुद सोचें और डॉक्टर से भी राय लें। यहाँ पर मेरा काम इतना ही था कि मैं आपको अभी जानकारी दे दूँ, तो ये आपके लिए यूज़फुल है, ठीक है। क्योंकि बहुत ज़्यादा जो मॉमीज़ हैं परेशान हो जाती हैं, और क्योंकि मैं आपसे जुड़ी हुई हूँ और छोटे छोटे बच्चों के बारे में मैं आपको होम रेमेडी या जानकारी देती हूँ, तो मैंने सोचा कि मैं इसके बारे में भी आपको बता दूँ ताकि आपको इसके बारे में अवेयरनेस रहे, इसके बारे में आप पूछें और इसको यूज़ कर सकें, ठीक है। तो my dear mommies, I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, और अगर चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।